कांग्रेस चुनावी रण में जीत के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रही है तो जहाँ एक तरफ घोषणा पत्र जारी कर दिया है तो जनता से बड़े बड़े दावे और वादे भी कर रही है। तो वहीं दूसरी तरफ प्रदेश में सत्ता वापसी को लेकर कांग्रेस भी दावा कर रही है। अगर पार्टी सत्ता में वापसी करेगी तो जनता से किए गए वादों को पूरा किया जाएगा। इन तमाम मसलों को लेकर हमारे संवाददाता हितेश त्यागी ने खास बातचीत की।
UTTRAKHAND में विधानसभा चुनाव की तैयारियाँ जोरों पर हैं और कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। इसी दौरान हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के दिग्गज नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव वल्लभ जी, जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे किस तरह से चुनाव की तैयारियाँ चल रही हैं। स्वागत है आपका। हाँ, हाँ, वल्लभ जी, आपसे एक सवाल है, इस सांप्रदायिक सियासत के बीच कांग्रेस किस तरह से चुनाव को निकालने में आ, साकार होगी?
जी बहुत बहुत नमस्कार। देखिए, आपके मेरे पिता दादा उन्होंने कांग्रेस पे समर्थन दिया, जब भी तो कांग्रेस ने यहाँ पे जनता की सेवा का काम किया। क्यों किया उन लोगों ने? आपके पिता ने, मेरे पिता ने, आपके दादाजी ने, मेरे दादाजी ने क्यों कांग्रेस पे अपना मत दिया, क्यों कांग्रेस के प्रति समर्थन दिया, पता है आपको? क्योंकि कांग्रेस ने आजादी के बाद और आजादी के पहले सिर्फ एक ही बात करी, लोगों के जीवन में किस तरह सकारात्मक सुधार लाया जा सके, लोगों को किस तरह बेसिक बुनियादी सुविधाएँ कंफर्ट के साथ मुहैया कराई जा सके, लोगों के घरों में किस तरह बिजली हो, सड़क हो, पीने का पानी हो, गैस का सिलेंडर हो, मोबाइल फोन हो, आईटी टेक्नोलॉजी हो, बैंकिंग सुविधा हो।
आपने विकास की बात की, आपने कहा UTTRAKHAND के अंदर विकास होगा, महँगाई को लेकर, महिलाओं को लेकर तमाम मुद्दे आपने कहे, लेकिन किस तरह से हम इस चीज को आगे बढ़ाने वाले हैं?
चार धाम चार काम, उत्तराखंडी स्वाभिमान। 10 मार्च को जिस टेबल पर मुख्यमंत्री अपने पद के हस्ताक्षर करेंगे, उसी टेबल पे चार काम के हस्ताक्षर होंगे। पहला काम, 5 लाख परिवारों को चालीस हजार रुपए की स्वावलंबन राशि। दूसरा काम, उसी दिन से UTTRAKHAND में सिलेंडर 500 के पार नहीं होगा। जो, जो बेसिक डिफरेंस है वो UTTRAKHAND की सरकार वहन करेगी। modi जी चाहे तो इस सिलेंडर के भाव 5000 कर दें, पर UTTRAKHAND के माताओं बहनों को सिलेंडर 500 के अंदर ही मिलेगा। नंबर 3, 5 साल में 4 लाख रोजगार का सृजन करेंगे, और कैसे करेंगे उसकी भी ब्लूप्रिंट है। और नंबर 4, हर गाँव हर द्वार तकनीक की सहायता से स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराएँगे। ये हमारा पॉलिटिक्स ऑफ डेवलपमेंट का एजेंडा है जो हमने सेट कर दिया है।
पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी के लिए ये विधानसभा चुनाव कितना चुनौतीपूर्ण है?
देखिए, चुनाव तो आपको जनता के सामने जाके एक, एक, एक तरह से मत और समर्थन और आशीर्वाद लेना पड़ता है। भले ही वो कितना भी बड़ा दिग्गज हो, मत और समर्थन और प्यार लेने के लिए जाना पड़ता है। मैं आपको जिम्मेवारी से कहता हूं कि श्री हरीश रावत जी भी पूरी तरह से हर डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं, जो उनके मतदाता हैं उनके सामने जाके अपने विकास के एजेंडा की बात कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता उनको कोई परेशानी है।
डिजिटल प्रचार के माध्यम से UTTRAKHAND कांग्रेस किस तरह से धार देने वाली है?
UTTRAKHAND की जो हमारी डिजिटल रैलीज हुई है, उन्होंने आज तक के सारे विश्व कीर्तिमान UTTRAKHAND में तोड़े हैं। जब प्रियंका गांधी जी देवभूमि पधारी, उस समय जब वो भाषण दे रही थी तो छियालीस हजार से ज्यादा लोग ऑनलाइन उनको देख रहे थे। सत्तर के सत्तर विधानसभा में एक लाख से ज्यादा लोग डिजिटल रैली में भाग ले रहे थे। तो जिस तरह से हमारे Facebook पेज हो, ट्विटर प्रोफाइल्स हो, हमारे इंस्टा के वीडियोस हो, रील्स हो, जिस तरह से और व्हाट्सएप पे जिस तरह हमारे वीडियोस फॉरवर्ड हो रहे हैं, क्योंकि तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, अब ना आएगी भाजपा दोबारा।
धन्यवाद वल्लभ जी।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव वल्लभ, जिन्होंने कहा है कि इस बार UTTRAKHAND के अंदर तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा का काम बिल्कुल नहीं चलेगा।